नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel HP job alert में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल पुलिस भर्ती 2021 के बारे में। हिमाचल पुलिस भर्ती में जो मेडिकल टेस्ट होता है वो किस तरह से होता है, उसमें क्या-क्या आपके रिक्वायरमेंट रहती है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो कद हाइट की बात करते हैं तो एक सौ अठासठ सेंटीमीटर से जो है सामान्य वर्ग के लिए इससे कम जो है हाइट आपकी नहीं होनी चाहिए। और एस सी एस टी के लिए जो है 160 सेंटीमीटर जो है अवश्य होनी चाहिए। बात करते हैं चेस्ट की, तो उनासी सेंटीमीटर बिना फुलाए होनी चाहिए और सामान्य वर्ग के लिए, और चौरासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद होनी चाहिए। एस सी एस टी के लिए सत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए और बासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं आयु सीमा की, तो आपकी जो एज है वो 18 साल से कम जो है नहीं होनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं पुलिस मेडिकल टेस्ट के लिए जो ज़रूरी जानकारी है वो सबसे पहला है कि अभ्यर्थी के घुटनों का जो पहला टेस्ट होता है वो सबसे पहले होता है। घुटने आपस में सटने नहीं चाहिए, मतलब आपके घुटने बीच से जुड़े हुए नहीं होने चाहिए, उसके बीच में गैप होना चाहिए। उसके बाद पैर फ्लैट ना हो, अंगूठों में हेलिक्स ना हो, हड्डियों में कई असामान्यता नहीं होनी चाहिए, पैर जो है धनुषाकार ना हो, जोड़ों में कहीं भी असामान्यता ना हो। उसके बाद छाती अंदर धंसी हुई नहीं होनी चाहिए, उभरे और स्वस्थ जो है मसल होनी चाहिए। अभ्यर्थी का मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। अभ्यर्थी की सुनने की जो क्षमता होनी चाहिए वो अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद अभ्यर्थी की आंखें कलर के अंधेपन या कलर ब्लाइंडनेस से मुक्त हो, आंखें लाल या हरे की पहचान करने में जो है सक्षम हो। अभ्यर्थी के आंखों की दूर की दृष्टि और जो निकट की दृष्टि सही होनी चाहिए, यानी बिना चश्मे की दृष्टि क्षमता होनी चाहिए। उसके बाद आंखें थोड़े से प्रकाश में ही चकाचौंध ना होती हों।
दोस्तों, मेडिकल टेस्ट में कोई भी कमी होने पर कैंडिडेट चाहे किसी भी कैटेगरी का हो, पुलिस भर्ती के लिए जो है योग्य नहीं होता है। इन मेडिकल टेस्ट में सफलता के लिए यह ज़रूरी है कि आप इन समस्याओं के लिए किसी एक्सपर्ट डॉक्टर से मिलकर फिर इनका इलाज कराएं, ताकि मेडिकल जो टेस्ट होगा आपका उसके लिए आप पहले से ही इसके लिए तैयार रह सकें। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।